हरिओम ओम गणेश। कर्मकांड बाय आनंद पाठक में आप सभी का स्वागत है और आज हम बात करने वाले हैं बिल्व वृक्ष के नीचे आप कौन सा मंत्र या स्तोत्र स्पेशली दुख दरिद्रता निवारण हेतु कर सकते हो और वो कैसे करना है, अनुष्ठान के विषय में भी बात करेंगे और उसके अलावा अगर अनुष्ठान न कर पाए तो नित्य किस प्रकार से आप इसका जाप या दुख दरिद्रता निवारण हेतु प्रयोग कर सकते हो, इस विषय में आज हम बात करेंगे। अगर आपको यह विषय वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके घंटे का चिन्ह दबाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दुर्गा सप्तशती का या दुर्गा सप्तश्लोकी का यह जो मंत्र है, ओम दुर्गे स्मृता हरसि भीतिमशेष जंतो हो स्वस्थ ही स्मृता मतिमतीव शुभम ददासि दारिद्र्य दुख भयहारिणि का त्वदनीया सर्वोपकार करणाय सदार्द्र चित्ता। यह श्लोक या ये मंत्र। अब बिल्व वृक्ष के नीचे अपना मुख पूर्व दिशा की ओर या फिर अधिक शीघ्र फल प्राप्ति हेतु अपना मुख उत्तर दिशा की ओर रखना है। जब भी मानिए कि अगर आपके घर में ही गमले में बिल्वा वृक्ष लगाया है तो घर में आपका जो नित्य आसन होता है उस आसन को लेकर जो दिशा मैंने बताई उस दिशा के अनुसार अपना मुख रखिए। बिल्वा वृक्ष के नीचे, घर की बात कर रहा हूं, गमले के आगे गौ माता के घी का दीपक प्रज्वलित करें और यह जो मैंने मंत्र आपको बताया है उस मंत्र को बयालीस दिनों तक नित्य ग्यारह ग्यारह माला करके इसका जो फल है, दुख दरिद्रता निवारण हेतु इसका जो अनुष्ठान है वह आपको करना है। और उसके बाद नित्य सिर्फ केवल एक माला भी अगर आप करते हैं तो आपके द्वारा या आपके जीवन में या इस जन्म में कोई भी किसी जन्मों के कारण दुख दरिद्रता आपको प्राप्त हुई है, आप उसमें से संपूर्ण रूप से मुक्त हो जाएंगे। और ये अनुभवित प्रयोग है, शास्त्रों में लिखित है, उसके अलावा बहुत साधु संतों के माध्यम से भी इसका अनुभव किया गया है। और अगर हमारी बात करें तो जैसे हमारे द्वारा भी कुछ कुछ लोगों के लिए जो हमने कभी अनुष्ठान किए थे वो भी अनुभवित है। ये एक बात हुई। दूसरा, इस मंत्र के जाप के लिए या तो आप कमल गट्टे के बीज की माला ले सकते हो, या या आप रक्त चंदन अर्थात लाल चंदन की माला ले सकते हो, या फिर हल्दी की माला का प्रयोग आप कर सकते हो। इसका विशेष आदि कोई विधान नहीं है, सिर्फ आपको मानसिक संकल्प बिल्व वृक्ष के सामने जब आप बैठते हो तब यही लेना है। और ये ध्यान रखिएगा, अगर आप 42 दिन तक नित्य 11 माला कर पाते हो तो आपको संकल्प ये लेना है कि हे भगवती महालक्ष्मी, मैं 42 दिन तक इस बिल्व वृक्ष या आपके सामने बैठकर नित्य 11-11 माला करूंगा या करूंगी। ये प्रॉपर संकल्प हुआ। उसमें आपको ऐड करना है कि मेरे दुखों का निवारण कीजिएगा, मेरे दरिद्रता का निवारण कीजिएगा, धन प्राप्ति के आगमन हो ऐसे जीवन में रास्ते दिखाइएगा, और ये सारी चीजें आप बोल सकते हो। लेकिन अगर आपने ये चीज बोली है, आपको 42 दिनों तक करना ही पड़ेगा। अगर फिर आपने नहीं किया तो उसके पाप या दोषी के भागी आप होंगे। इससे अच्छा है आप इस शब्द का प्रयोग कर सकते हो कि मैं यथाशक्ति करूंगा या करूंगी, लेकिन उसमें फिर दिन का जो प्रावधान है 42 दिनों का, वो आपको नहीं बोलना है। यथाशक्ति दिन यथाशक्ति करूंगा या करूंगी, लेकिन प्रॉपर वे में अनुष्ठान करना है तो 42 दिन 11 माला, ये प्रॉपर अनुष्ठान का रूप हुआ, तो वो करना है। और जब आप अनुष्ठान करते हो तो ब्रह्मचर्य का पालन करना है, मांसाहार शराब आदि का सेवन नहीं करना है, लहसुन प्याज आदि है उसका भी सेवन नहीं करना है, क्रोध आदि नहीं करना है, जितने भी सत्कर्म होते हैं वही करना है। 42 दिनों तक शेविंग भी नहीं करना है, नाखून नहीं काटने हैं, बाल नहीं काटने हैं, ये सारे इसके नियम है। भूमि शयन भी करना है। अगर सामान्य रूप से आप करते हो तो ये सारे कोई नियमों का प्रावधान नहीं है, जो मैं आज आपको आगे बताऊंगा अभी। तो ये एक अनुष्ठान है जो 42 दिनों तक कमलगट्टे की या लाल या रक्त चंदन की या हल्दी की माला से यह जो दुर्गा सप्तशती का दुर्गा सप्तशती का या दुर्गा सप्तश्लोकी का जो मंत्र है उसका मंत्र जाप करना है। संकल्प मैंने आपको बताया उस, उसी अनुसार संकल्प लेकर करना है। अगर अनुष्ठान करते हो तो अनुष्ठान के विषय में भी आपको बताया कि उस हिसाब से कीजिए। 42 दिनों तक बिल्व वृक्ष के नीचे बैठकर अगर आप ये करते हो तो मैं 100% कहता हूं, अवश्य अनुभव के माध्यम से कहता हूं, दुख दरिद्रता का निवारण होगा, व्यापार में वृद्धि होगी, अच्छी जगह पर प्रमोशन होगा। इन शॉर्ट मैं कहूँ तो धन प्राप्ति के और स्थिर लक्ष्मी प्राप्ति के द्वार खुलने लगेंगे। फिर नित्य एक एक आपको करना है। अगर कोई लड़कियां ये कर रही है, मासिक धर्म आता है तो 5 दिनों को छोड़ दीजिए, उसके बाद फिर से शुरू कीजिए। वो पांच दिन नेचुरली इसमें काउंट होते हैं, फिर भी मन की संतुष्टि के लिए और पांच दिन अधिक कर लीजिएगा। तो इस प्रकार से आप यह अनुष्ठान पूर्ण कर सकते हो। अब मानिए कोई अनुष्ठान नहीं कर सकता है। और बात रही जहां बाहर की, कि घर में गमले में या घर के आंगन में गमले में बिल्व वृक्ष नहीं है, अगर बाहर बड़ा वृक्ष आपको प्राप्त होता है तो उससे बड़ा और क्या सद्भाग्य हो। उसी बिल्व वृक्ष के नीचे बैठकर शांति से यह आप मंत्र जाप इसी प्रकार से कर सकते हो। संभव है तो घी का दीपक आदि आप प्रज्वलित कीजिए। बाहर की बात कर रहा हूँ क्योंकि पवन आदि होगा तो शायद वो दीप नारायण ना भी रहे, तो ठीक है अगर नहीं होते हैं, अन्यथा आप आसन, माला और ये मंत्र, ये तीन चीज अपने पास रखिए और बिल्व वृक्ष के नीचे बैठकर पूर्व या उत्तर दिशा की ओर अपना मुख रखकर यह अनुष्ठान कर लीजिए। अगर अनुष्ठान कोई नहीं कर पाता है तो उसके लिए मैं सरल विधान बताऊं। अगर आपके घर में बिल्वा वृक्ष है गमले के अंदर, या आप कहीं और जाते हो, आपके आसपास कहीं पर भी बिल्वा वृक्ष है, तो उसी प्रकार से उसी दिशा में उसी माला के प्रयोग से या तो एक माला कीजिए 108 बार, या तो खड़े खड़े होकर बिल्व वृक्ष को पहले स्पर्श कीजिए, फिर नमस्कार करके 27 बार यह मंत्र का उच्चारण करने से भी कहीं ना कहीं दुख दरिद्रता आदि से आप मुक्त हो सकते हो। अगर ये भी नहीं करना है, प्रति शुक्रवार या प्रति पूर्णिमा, प्रति शुक्रवार या हर महीने में पूर्णिमा के दिन बिल्व वृक्ष के नीचे बैठकर इसी मंत्र की आप माला कीजिए। और अगर आपको माला नहीं करनी है, जाप नहीं करना है, तो इसी मंत्र से किसी भी पवित्र वृक्ष की समिधाओं को लेकर, समिधा मतलब जो लकड़ियां हम बोलते हैं वो काष्ठ, किसी भी पवित्र समिधा को लेकर बिल्व वृक्ष के नीचे बैठकर यज्ञ कीजिए, फिर देखिए इसका फल क्या होता है। और ये जो फल है वो डेढ़ दो महीने के बाद मिलेगा। आपको सिर्फ इतना याद रखना है, पहले ही दिन से अनुष्ठान करने से पहले ही मन में उस लोभ को मत प्रवेश करने दीजिए कि मैं ये करूंगा, मैं ये हो जाएगा। मिलता ही है, कर्म का फल मिलता ही है, लेकिन पूर्ण भाव श्रद्धा से अवश्य बिल्व वृक्ष के नीचे या आगे यह अनुष्ठान कीजिए। दुख दरिद्रताओं का, चाहे जन्मों जन्म की दरिद्रता होगी, वो भी मुक्त हो जाएंगी, उससे आप मुक्त हो जाओगे। ये था एक विशेष अनुष्ठान। अगर आपको यह विषय वीडियो पसंद आया हो या कभी आपने इसका बिल्व वृक्ष के नीचे बैठकर कोई अनुष्ठान किया हो, चाहे वो कोई भी किया हो और उसका कोई अनुभव हो, तो आप हमारे साथ साझा कर सकते हो। ये था आज का विषय और वीडियो। अगर आपको यह विषय वीडियो पसंद आया हो, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके घंटी का चिन्ह दबाइएगा। बहुत जल्द मिलते हैं नए विषय और वीडियो के साथ। तब तक आप देखते रहिए karmkand बाय आनंद पाठक मेरे साथ। ओम गणेश, हर हर महादेव, जय श्री महालक्ष्मी मैया।